हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही अलग तरीके से कटहल की सब्जी बनाने की रेसिपी। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो चलिए हम ये नए तरीके से कटहल की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। कटहल की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पे गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है। अब सब्जी बनाएंगे हम सरसों के तेल में, तो हमें कढ़ाई में सरसों का तेल डाल देना है। जैसे तेल गरम हो जाएगा हमें तेल को चारों तरफ कढ़ाई में अच्छे से फैला देना है। अब यहाँ पे देखिए हमने आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ और थोड़ा सा मेथी दाना लिया है, तड़का लगा देंगे। यहाँ पे हमने आधा किलो के करीब छोटे छोटे टुकड़ों में जो है कटहल को कट करके रख लिया था। कटहल को पहले से कट करके रख लिया था मैंने, इसलिए ये थोड़ा सा काला पड़ गया है। सभी कटहल को हमें डाल देना है गर्मा गर्म तेल में और इसे डालने के बाद बस चम्मच से इसे हमें चलाना है। तेल में जो है तड़के के साथ हमें कटहल को दो मिनट तक अच्छे से भून कर पकाना है। इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन और टेस्टी ये हमारी कटहल की सब्जी बनके तैयार होगी। एक बार अगर आप इस सब्जी को बनाते हैं तो नॉन वेज भी आपको इसके सामने फीका लगेगा। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी कटहल की सब्जी बनके तैयार होती है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पर हमने कटहल को भून लिया है। अब इसमें हमें डाल देना है दो बड़े टुकड़े में कटा हुआ प्याज। यहाँ पे हमने दो शिमला मिर्च डाल दी है, ये तीखा नहीं है। यहाँ पे हमने लहसुन लिया है, लहसुन को हमें छीलना नहीं है, छिलके के साथ में ही इस तरह से डाल देना है। एक टुकड़ा हमने अदरक का डाल दिया है, एक बड़ा टमाटर कट करके डाल देना है। और यहाँ पे हमने तीन छोटे छोटे से आलू लिए हैं, इसमें आलू डाल देना है। एकदम से तीखी वाली मैंने हरी मिर्च ली है तो मिर्च डाल देते हैं। बस सारी चीज़ों को एकदम बड़े बड़े टुकड़ों में कट करके कटहल के साथ में डाल देना है। बहुत ही अच्छे तरीके से हमें इसे दो मिनट तक इसी तरह से भूनते हुए जो है पका लेना है। ऐसे ही पकाने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से नमक, आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं। बस इसे हम बढ़िया से सबसे पहले चम्मच से मिला देंगे। ये कटहल की सब्जी इस तरीके से अगर आप सब भी बना रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनती है। बिल्कुल अलग और नए तरीके से ये रेसिपी मैं आप सबके साथ में शेयर कर रही हूँ। इस कटहल की सब्जी को एक बार ज़रूर बनाइएगा, घर में सबको बहुत पसंद आएगा। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी भी बनती है। अब सब्जी को चलाने के बाद यहाँ पे हमने एक कटोरी में पानी लिया है, इसमें हम पानी डाल देते हैं। जैसे इसमें थोड़ी सी उबाल आने लगेगी अब हम गैस को एकदम लो कर देंगे और ढक्कन लगा देंगे। इसे लो फ्लेम पर हम ऐसे ही पकने देते हैं।
सब्जी को पकते पूरे सात से आठ मिनट हो चुके हैं लो फ्लेम पे। तो चलिए हम ढक्कन खोल के चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका पानी भी थोड़ा सा कम हो गया है। इस तरह से इसमें थोड़ा सा पानी बचा है। कटहल हमारा जो है लो फ्लेम पर पक के बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुका है। तो इस तरह से हमें चम्मच से इसे चेक कर लेना है कटहल और आलू को। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से ये कट रहा है। कटहल जो है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब यहाँ पे हमें करना क्या है, सबसे पहले चलिए हम ये देख लेते हैं। यहाँ पे हमने लिया है ये आलू मैसर। अगर आपके पास ये ना हो तो आप एक ग्लास को उल्टा करके बहुत ही अच्छे तरीके से इसे मैश कर सकते हैं। तो इसी तरह से हमें कढ़ाई को अच्छे से पकड़ के और इसे थोड़ा टाइट हाथ से इस तरह से सभी चीज़ों को हमें मैश कर देना है। आप सबको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। इसी तरह से हमें कटहल की सब्जी को जो है बहुत ही अच्छी तरीके से मैश कर लेना है सभी चीज़ों के साथ में। और ये आप सब इसे देख सकते हैं, कटहल की सब्जी को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये मैश हो गई है, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। बहुत ही टेस्टी ये हमारी सब्जी बनके तैयार हुई है। बस अब हमें करना क्या है, सब्जी को मैश करने के बाद लो फ्लेम पे इसे एक मिनट तक और भूनना है। इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए। बहुत ही अच्छे तरीके से हमें सब्जी को भून कर तैयार कर लेना है। ऐसे ही करके हमने सब्जी को अच्छे से भून लेना है। और ये देखिए, इसी तरह से भूनते हुए ये हमारी कटहल की सब्जी बनके तैयार हो गई है। तो हम गैस को बंद कर देते हैं। और ये देखिए, एकदम अलग और नए तरीके से ये कटहल की सब्जी बनके तैयार हो गई है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी भी बनी है। इस रेसिपी को आप सब भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी। मेरे वीडियोस को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। Thank you.